සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
Sudhir Raj Singh ji.
जी सर जी सर
आइए सर।
जी सर। यहाँ पर जो लोग हैं 313, उनमें सब लगातार लगातार बहुत दिनों से कंसेप्ट को सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, जान रहे हैं, मान भी रहे हैं, पर काम नहीं कर रहे हैं। और अगर सुनेंगे, देखेंगे, जानेंगे और अपना संतुष्टि कर लेंगे कि बस हमें समझ में आ गया, हम तो जानकार हो गए, या कहीं तर्क वितर्क में इसका इस्तेमाल करेंगे लोगों को हराने के लिए या वाहवाही पाने के लिए, या ये सोच के कि हमें जानकारी मिली है नहीं मिली है, तो आप तर्क वितर्क तो कर लेंगे, थोड़ा कुछ आत्मसंतुष्टि भी मिल जाएगी, कहीं जीत भी जाएंगे, जानकारी का अच्छा होने का एहसास भी होगा, पर बचेंगे नहीं, खत्म हो जाएंगे। किसी ऐसे व्यक्ति से तर्क वितर्क करना जो आपके समण समाज का नहीं है, उसको तर्क वितर्क में हराना, उससे बहस करना या व्हाट्सएप पे उससे चैटिंग करना या कहीं सभा में बोलना, उससे हम नहीं जीत पाएंगे। इसलिए यहां जो कंसेप्ट है वो कंसेप्ट सुनने के लिए तो इसलिए है क्योंकि सुन के आपको पता चलेगा, जानने के लिए इसलिए है क्योंकि यहां और भी लोग बैठे हुए हैं तो आप जानकारी समझें, देखें, बढ़ाएं। मानना इसलिए है क्योंकि वो आपके फायदे के लिए है या नहीं है, इसे माने। मगर उस पर काम नहीं करेंगे तो कोई फायदा नहीं। हमारा भी समय खराब, आपका भी समय खराब, बाबा साहब का भी समय खराब, बुद्ध का भी समय खराब, आपके बच्चे का तो भविष्य खराब और पूरी जिंदगी खराब। क्योंकि बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि हमको लिंक नहीं मिला। मेरे व्हाट्सएप पे भी आए हैं कि लिंक, कई मैसेज हमको लिंक, लिंक नहीं मिला। यहां भी लोग कह रहे हैं कि जी वहां लिंक नहीं मिला। तो ये कम से कम लिंक भेजने के काम से तो शुरुआत करनी चाहिए। यहाँ संख्या 319 ही पहुंच रही है पिछले 6 दिन से, 7 दिन से, ये 400 नहीं हुई। ये पोर्टल 500 तक का है, 1000 तक का भी हो, हो सकता है, ज्यादा भी हो सकता है। इसको पहुंचाओगे तो होगा, और अगर नहीं पहुंचाओगे, यहीं अटके रहोगे तो आत्मसंतुष्टि तो मिलेगी। उस आत्मसंतुष्टि वाले को अत्त संतुष्टि बोलते हैं पाली के अंदर, अत्त संतुष्टि, सेल्फ एक तरह से आ, कह सकते हैं हैप्पीनेस।
तो वो आपको मिलेगी, मगर उससे फ़ायदा कुछ नहीं होगा। क्योंकि दुनिया में बहुत सारे लोगों को bodhi प्राप्त हुई है, ज्ञान प्राप्त हुआ है, बहुत सारे बुद्ध हैं दुनिया में। और उन ऐसे बुद्धों को जिनको जानकारी प्राप्त हो गई, सेम जानकारी जो सिद्धार्थ गौतम को हुई थी, सेम जानकारी, पर उन्हें दुनिया नहीं जानती और कोई भला नहीं किया उन्होंने, सिर्फ़ उन्होंने अपना भला किया। उनको बोलते हैं पच्चेक बुद्ध, पच्चेक बुद्धों की लाइन लगी पड़ी है। और जो ये वाला बुद्ध है जिसको आप बार बार यहाँ गाते हैं, बजाते हैं और देखते हैं, इसको बोलते हैं सम्यक सम बुद्ध, सही और बराबर बुद्ध, जिसने अपना bodhi प्राप्त करने के बाद में, सात हफ़्ते प्रैक्टिस करने के बाद में ये प्रण लिया, सबको पढ़ाऊँगा, सबके दुख दूर करूँगा। इसलिए दुनिया में उसको याद किया जाता है। उसी ने सिद्धांत दिए, उसी ने सारी बात की। तो बाबा साहब अगर पढ़ लिख के जाके और जो वहाँ राजा साहब का पैसा उतारने के लिए उनकी नौकरी करते, नौकरी नहीं करने दी, उनकी पिटाई विटाई हो गई, भगा दिया उनको, मारा, सामान फेंक दिया बड़ोदरा के अंदर। फिर उसके बाद में वो कहीं और विदेश चले जाते, नौकरी कर लेते। बड़े सारे रास्ते विदेश में, विदेशों में तो आज भी आप पीएचडी वगैरह कर लो, नौकरी मिल जाती है। जो यहाँ से जितने बच्चे जाते हैं सब वहीं रह जाते हैं। अगर वो वहाँ रह रह जाते, बढ़िया ज़िंदगी जी लेते, तो वो पच्चे डॉक्टर अंबेडकर होते, कोई नहीं जानता उनको। और उनको जाने या ना जाने, चलो जो ग्रेट आदमी होते हैं उनको इसकी चिंता नहीं रहती कि हमको कोई जाने या ना जाने, मगर हमें कोई नहीं जानता, हमारे बच्चों को नहीं जानता। हम तो अब तक खत्म हो लिए होते। ये जो मोटे मोटे गाल हो रहे हैं और ये जो सर पर टोपी और बराबर में बढ़िया से कपड़े और जूम पर मीटिंग हो रही है और ये जो चश्मा लगाए घूम रहे, ना चश्मा होता, ना टोपी होती और ना ये बढ़िया कपड़े होते, ना जूम होता, ना आप होते, ना मैं होता, और ना ये जो हम बोल रहे हैं ये ज्ञान होता और भाषा होती। अगर बाबा साहब अंबेडकर पच्चे अंबेडकर होते, ज्ञान प्राप्त करके और अपना मजा करते, काम खत्म हो जाता। तो बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बाबा साहब की जानकारी ली और ज्ञान प्राप्त किया और वो सब मजा ले रहे हैं ज़िंदगी का। तो हमारे लोग सीधे सीधे उनसे भिड़ जाते हैं, तुम बाबा साहब की बात नहीं मानते, ये नहीं करते, वो नहीं करते। मतलब अभी हम गाँव में गए थे मीटिंग करने के लिए, तो वहाँ एक व्यक्ति था, उसने नौकरी करने वालों को और उनको जो समाज के अंदर आरक्षण लेके बैठे हैं, बड़ी सारी गालियाँ बकी। अरे उनसे क्या मतलब है तेरा? जो नौकरी लेके चला गया, मौज मस्ती कर रहा है, उससे क्या है? क्यों ईर्ष्या करता है? क्यों जलन करता है? क्यों वहाँ एनर्जी लगा रहा है? अरे बाबा साहब भी अगर ये सोचते कि ये जो सोलह लड़के मैंने पढ़ने के लिए भेजे थे, इनमें से एक भी लौट के नहीं आया, उन्हीं को कहा था उन्होंने कि पढ़े लिखे उन्हें धोखा दिया और अपना काम बंद कर देते और अपना, अपना ब्रिया बोस्ता उठा के चले जाते, तो हम कहाँ जाते? इसलिए ये नहीं सोचना है कि कोई नौकरी लेके भाग गया, ये ऐसी तनख्वाह लेता है या वैसी लेता है या फलाना है ढलाना है। खुद को देखना है हम क्या कर रहे हैं। जब एक अकेला डॉक्टर अंबेडकर, जब एक अकेला सिद्धार्थ गौतम बुद्ध, जब एक अकेला ज्योतिबा राव फुले, जब एक अकेला पेरियार।
देख रहे हो कितना बड़ा बड़ा काम किया है तो हम तो यहाँ 317, 318, 319 हैं और ज़ाहिर सी बात है कि हर आदमी जो आता है यहाँ जागृत है, जागा हुआ आदमी है। तो जो जागा हुआ आदमी होता है उसको षड्यंत्र आना चाहिए, षड्यंत्र। षड्यंत्र को दरअसल निगेटिव भाषा में बताया जाता है, जो हमारे अच्छे षड्यंत्र को, दरअसल ये षड्यंत्र नहीं था, छह को षड़ बो, षड़ बोलते हैं और यंत्र माने मशीन होती है, यत्त बोलते हैं, यंत्र बोलते हैं। तो छह यंत्र छह यंत्र को बदल के संस्कृत भाषा में षड्यंत्र कहा और उसको निगेटिव कर दिया। ये बड़ा पॉजिटिव था। साम, दाम, दंड, भेद, छल, कपट, निगेटिव कर दिए सारे, मतलब सारे के सारे जो वाक्य हैं निगेटिव कर दिए। और ये जो छह यंत्र थे जिनको छह यत्न बोला करते थे, छह यत्न बोला करते थे, छह मशीन बोला करते थे, जो सच में षड्यंत्र उनकी भाषा में, संस्कृत भाषा में कहें तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा बहुत ही मजेदार था। क्या था? जागू, पहचानू, एकू, निशानू, लागू और देखभालू। ये मैंने गवारू भाषा में आपको बता दिया है, एक एक करके मैं बताऊँगा कि ये बेसिकली छह यंत्र कौन से हैं जो हमारे हैं और जिनको षड्यंत्र कर दिया। एक मिसाइल अगर कोई बनाता है कंट्री, अमेरिका जैसा कंट्री, अमेरिका तो हथियार बनाने का मास्टर है, रूस भी मास्टर है, आजकल तो सभी लोग हथियार के मास्टर हैं। तो बहुत बड़ी एक मिसाइल बनाई। आजकल तो मिसाइल से युद्ध होते हैं, कोई सेना वेना नहीं जाती, बस मिसाइल छोड़ देते हैं, उसमें एक परमाणु बम रखा और हो गया काम, ना सेना भेजनी है ना कुछ भेजना है। तो मिसाइल बहुत बड़ी बनाई, उसमें बड़ी ताकत लगाई, बड़ा सा उसमें बम रखा, उसका एक बहुत बड़ा स्टेशन बनाया, उससे वो मिसाइल छोड़ी, उसका बहुत सारा कंप्यूटर सिस्टम बनाया, पूरा सेंटर बनाया, पूरा उसका छोड़ने का तामझाम बनाया, और उसके बाद युद्ध हुआ। और युद्ध होने के बाद में वो मिसाइल छोड़ी और पता चला कि वो मिसाइल तो गिरनी चाहिए थी पॉइंट ए पर, और वो जा गिरी समुद्र में, बेकार हो गई मिसाइल। इतना पैसा, इतनी एनर्जी, इतना तामझाम, इतना सब कुछ, इतनी मेहनत की, और परिणाम जीरो बटा जीरो, कोई फायदा नहीं उससे। तो समझो कि यहाँ जो अभी हमारे अर्थी बाबा आए थे, ये अर्थी बाबा कैसे काम कर रहे हैं। और मुझे याद आया बचपन में हमारे यहाँ एक कानून आता था, कानून, लोगों ने उसका नाम कानून रख दिया। वो बड़ा लंबा चौड़ा मूल निवासी, मूल निवासी मतलब काला दमदार, सीना चौड़ा उसका, उसकी मांसपेशियाँ बहुत जबरदस्त, लंबा, बहुत शानदार पर्सनैलिटी उसकी थी। हम तो छोटे थे, बच्चे थे, तो कानून हमारे मोहल्ले में घुमा करता था, तो कहते कानून आ गया। कानून बड़ा फक्कड़ मलंग टाइप का आदमी था।
वो क्या बातें करता था उस समय हमें नहीं पता, क्योंकि हम बहुत छोटे थे। मगर इतना हमें याद है कि वो रोज़मर्रा की बातों से हटकर करता था। और जो वो बात करता था, बड़े बहुत तरीके से बोलता था और लोग उसका जवाब नहीं देते थे। हाँ उसको खाना वाना ज़रूर खिलाते थे। कानून आया, चाय पिला दो, कानून आया, खाने खिला दो। और कानून घूमता रहता था, एक गाँव से दूसरे गाँव दूसरे गाँव से तीसरे गाँव तीसरे गाँव, चौथे गाँव। फिर दो चार पाँच महीने में फिर कभी आता था, हमारी दुकान पे आया या हमारे घर आया तो फिर उसको पैसे वैसे नहीं लेता था, खाना वाना खिला दिया, कानून चला जाता था। बहुत यंग, बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी का बंदा। मतलब ऐसी पर्सनैलिटी के आप देखो तो दंग रह जाओगे क्या बंदा था। तो मुझे कुछ कुछ याद आता आज अर्थी बाबा को देखकर कि वो जो कानून हमें बताता था, वो दरअसल हमें आगे की बातें बताता था कि समाज में क्या हो रहा है, हमारी क्या स्थिति है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं। आज का उसको मिशनरी समझ सकते हैं आप। पूरी ज़िंदगी उसने लगाई लोगों को समझाने बुझाने में। और मैं जब उसका परिणाम देखा तो ना तो कानून का कोई चिन्ह है, ना निशान है, और ना ही कानून दो चार आदमियों को सिखा पाया। यानी कि पूरे दिन जो उसकी मिसाइल पूरे जीवन में चली, वो मिसाइल कहीं लगी नहीं, किसी निशाने पे फिट नहीं बैठी, दो चार भी कानून जैसे लोग पैदा नहीं पाए। अर्थी बाबा जो यहाँ काम कर रहे हैं, जिन्होंने बताया कि वो ऐसे कर रहे हैं, वैसे कर रहे हैं, वो जाने, उनका काम जाने, मगर आभास ऐसा होता है कि वो निशाने पे नहीं है। तो ये जो छह पॉइंट हैं, इनको याद रख लोगे तो ठीक ठीक चीज़ें आएँगी। सबसे पहले जो व्यक्ति है, उसको जागू होना चाहिए, जागृत होना चाहिए, अविकंड होना चाहिए, जगा हुआ होना चाहिए, बातों को समझने वाला होना चाहिए, क्या क्या बातें हैं, क्या नहीं, और जानकारी को लगातार लगातार लेते रहना चाहिए, और खराब जानकारी को हटाते रहना चाहिए, और सही जानकारी को लेते रहना चाहिए, और खराब जानकारी का तो ज़िक्र भी नहीं करना चाहिए। जो जानकारी उनकी है, जो जानकारी हमारे किसी फ़ायदे की नहीं है, हमारा दिमाग को घेरेगी, हमारी मेमोरी को घेरेगी, हमारे दिल को घेरेगी, हमारे मस्तिष्क को घेरेगी, उसको लेना ही नहीं चाहिए। तो जागृत होना चाहिए, हर चीज़ को समझते रहना चाहिए, चीज़ों को आर पार देखने की क्षमता पैदा होनी चाहिए। तो दूसरा है पहचानू, तो उसको ये पहचान करनी चाहिए कि जो सामने वाली चीज़ें हैं वो उसके लिए फ़ायदेमंद हैं या नहीं है। ये जो चीज़ें चल रही हैं एटमॉस्फेयर में, उसकी हवा किस तरह बह रही है, क्या होने वाला है, कैसा होने वाला है, पहला कैसे हुआ, हमारे महापुरुष कैसे करते थे, क्या चीज़ घटी, क्या नहीं घटी, उसको हर चीज़ की पहचान होनी चाहिए। तो जागू होना चाहिए और जागने के बाद में पूरे पूरे मंजर को, पूरे एटमॉस्फेयर को, पूरे आसपास को पहचान करने वाला होना चाहिए। अगर आइडेंटिफिकेशन नहीं है, खाली विजिलेंट है, खाली अवेकेंड है और उसको आइडेंटिफिकेशन नहीं है, रिकॉग्निशन नहीं है उसके पास में, तो उसका जागने का मतलब बेकार है। इससे बेहतर है वो सो जाए, क्योंकि कोई जगह भी और पहचान नहीं पाया तो नुकसान ही करेगा, कोई फ़ायदा नहीं करेगा। और अगर जाग, जागृत है, विजिलेंट भी है और पहचानू है, रिकॉग्निशन भी करता है, आइडेंटिफिकेशन भी करता है चीज़ों की, तो फिर एकू होना चाहिए। क्योंकि एक कहावत पुरानी चलती है, जागू से लागू बुरा होता है। ये हमारे यहाँ चलती है नॉर्थ में, मुझे नहीं पता साउथ में क्या चलती है। क्या मतलब है इसका? मतलब इसका यह है कि जो व्यक्ति जगह रहता है, जगह रह देता है, उससे फ़ायदा नहीं होता, मगर कोई व्यक्ति लगा रहे लगा रहे काम में निरंतरता रहे, कंटिन्यूटी रहे, तो वो सफल हो जाता है। ये दरअसल इन छह पॉइंट्स में दो पॉइंट हैं, मगर ये पूरे नहीं है। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति पहचानू है और वो एकू नहीं है, अगर वो एक साथ नहीं जुड़े सारे, एक साथ नहीं आए, तो दीवार नहीं तोड़ तोड़ सकते। क्योंकि दीवार तोड़ने के लिए बल चाहिए और बल एकता में आता है, तो उनको एकता करनी पड़ेगी। तो जगने के बाद उनको एकू होना चाहिए, एक साथ इकट्ठा होना चाहिए, यूनिफिकेशन होना चाहिए, तेज़ी से इकट्ठा होना चाहिए, संघ बनाना चाहिए। और जब वो संघ बना लें, फिर उनको स्नाइपर होना चाहिए, निशानेबाज होना चाहिए, निशाना उनका जो एम है वो उनको सामने होना चाहिए, लक्ष्य होना चाहिए। क्योंकि कोई मिसाइल बना ले, सारे काम करे और वो एम पर ना लगे तो कोई फ़ायदा नहीं। तो जाग गया है, पहचान कर लिया है, इकट्ठा भी हो गया है, तो अब निशाना कहाँ है वो बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए और उसमें पूरी मेहनत करनी चाहिए। अगर वो निशाने पर मेहनत करता है, फिर वहाँ फोर्स लगाना चाहिए, फिर दम लगाना चाहिए, फिर काम करना चाहिए। क्योंकि निशाने पर अगर फोर्स लगेगी, जैसे पुरानी पिक्चरों में, पुराने जमाने में किले के दरवाजे तोड़े जाते थे, तो बहुत सारे लोग एक लट्ठा लेके आते थे, एक पेड़ लेके आते थे, उस पेड़ पर सारे लोग उसको पकड़ लेते थे, क्योंकि उसमें झाड़ियाँ होती, डंडी होती थी, तो चारों तरफ़ से पकड़ लेते थे या रस्सियों से बाँध लेते थे और दूर से एक साथ आते थे और उस पेड़ से एक साथ टक्कर मारते थे। तीन चार टक्कर में कितना ही मोटा दरवाज़ा हो वो टूट जाता था। अगर उनको जागे हुए नहीं होते, उनको पहचान नहीं होती कि ये कैसे टूटेगा, और वो एक साथ पेड़ को उठाने वाले नहीं होते और निशाना उनका सही दरवाजे पर ना लगे और दरवाजे के बजाय अगर उनका दीवार में लग जाए तो दीवार कहाँ टूटेगी, दरवाज़ा टूट सकता है, वरना लट्ठा टूट टूट जाएगा। तो वो सारे एक साथ लगे और लगने के बाद जब चीज़ को प्राप्त कर लें, फिर सबसे मेन काम स्टार्ट होता है देखभाल, यानी कि उसकी मेंटेनेंस। जो आपने प्राप्त कर लिया है, अगर उसकी देखभाल नहीं की, उसकी सुरक्षा नहीं की और आपने ये सोच लिया अरे ये तो हमको मिल गया, बात खत्म हो गई, तो कोई और ले जाएगा उठा के, या पड़ा पड़ा खराब हो जाएगा, या आपको जो आप लापरवाही करोगे उसका दंड आपको भुगतना पड़ेगा। ये दरअसल छह यंत्र हैं, इनको षड यंत्र बोलते थे, उन लोगों ने इसको निगेटिव कर दिया, हमारे ये पॉजिटिव है। अब महापुरुषों को देखो कि कैसे काम किया है, उन्होंने इन छह पॉइंट पर काम किया है या नहीं किया है। जो बुद्ध हैं, बुद्ध से आरंभ करेंगे तो बुद्ध ने सबसे पहले अपने आप को जागृत किया। उन्होंने किसी किसी और ने जागृत नहीं किया उनको, वो खुद सबसे पहले जागे। फिर उन्होंने पहचाना कि बुराई क्या है, उन्होंने देखा कि मुसीबत क्या है, उन्होंने ये देखा कि कैसे हम परेशान हैं और कैसे हमें दुख आता है। तो दुख होने का कारण उन्होंने देखा कि भाई लोग सारे शराब में हैं, लोगों की बुद्धि खराब हो चुकी है, इनके जो मन माइंड है उनको इम्प्योर किया जा जा चुका है, ये झूठ बोलते हैं, ये नशा करते हैं, ये हत्या करते हैं, ये व्यभिचार करते हैं, ये सारे वो काम करते हैं जिनसे इनका पतन होता है, इसलिए ये गुलाम है। तो वो इसको पहचाने। तो पहचानने के बाद में अकेले क्या करते? तो उन्होंने एकू यानी एकीकरण किया, संघ बनाया। एक व्यक्ति कितनों को सिखा सकता है? एक अकेला बुद्ध अगर चाहे तो कितनों को सिखा सकता है? मतलब तेरह हफ़्ते की वो क्लास ले देते थे, उनचास दिन की, पचास दिन की रेस्ट भी करना होता था। पचास दिन में कितनों को सिखा दोगे? फिर दूसरी क्लास लगेगी, फिर आपने पचास, सौ लोगों को सिखा दिया, वो पिछले सौ भूल जाएँगे, फिर आपने तेरह हफ़्ते में सौ को सिखा दिया। एक अकेला व्यक्ति अगर सिखाए बुद्ध जैसा भी तो तेरह हफ़्ते में दो महीने में सौ लोगों को सिखा देगा, इससे ज़्यादा नहीं। बहुत सौ भी ज़्यादा है उस जमाने के हिसाब से, क्योंकि बोलना पड़ेगा, ना कोई माइक है, ना कोई किताब है, ना कोई प्रोजेक्टर है, ना कोई जूम है, ना कोई मीटिंग है, ना कोई कंप्यूटर है, मुँह से ही बोलना पड़ रहा है, सिखाना पड़ रहा है, सारा काम है तो कितने व्यक्तियों को सिखा सकता है, कितना बोल सकता है आदमी? एक अकेला व्यक्ति ज़्यादा नहीं बोल सकता। ये बात वो जानते थे, इसलिए उन्होंने एक ही, एकीकरण किया, यूनिफिकेशन किया और संघ बनाना शुरू किया। तो संघ में मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। यहाँ 321 लोग हैं, अगर ये 321 लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो तो जीतेंगे। और ये सुन सुन के और पच्चे बुद्ध की तरह और चले जाएँगे या सुन के कह दिया बहुत बढ़िया कंसेप्ट, वाह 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 वाह, साधु साधु साधु, लाजवाब, गजब का, बहुत बढ़िया बोले। इससे मुझे तो फ़र्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मैं क्या बोल रहा हूँ, क्या नहीं बोल रहा है। आप मेरे को ये कहो साधु साधु, उससे कहाँ साधु साधु होता है? साधु साधु तो जब होता है जब आप यहाँ से प्रण लेके जाओ कि ये कंसेप्ट हम लगातार बताएँगे, लोगों को जोड़ेंगे, कंसेप्ट बताएँगे, लोगों को जोड़ेंगे, सिखाएँगे, जुड़ना है, जोड़ना है, जुड़ना है, जोड़ना है, एकू करना है, एक करण करना है, संघ बनाना है, तब बात बनेगी। यहाँ एक व्यक्ति बोलता रहे, मैं बहुत अच्छा बोल सकता हूँ, मेरी तो डेली प्रैक्टिस होती है, कटके साहब की प्रैक्टिस होती है, यहाँ जितने लोग बोलते हैं उनकी बहुत बढ़िया प्रैक्टिस होती है, हमें तो सोते सोते बुलाओगे हम तो शुरू कर देंगे, क्योंकि हमने तो काम ही ये पकड़ा है, हम तो जीवन पर्यंत यही यही काम करेंगे। तो पाँच साल बाद सुनोगे तो और अच्छा बोलेंगे, छह साल बाद बोलोगे तो और अच्छा सुनेंगे, मगर हमारे अच्छे बोलने से होता क्या है? अगर एक आदमी, दो आदमी, पाँच आदमी अच्छा बोले, उससे कुछ नहीं होता। हाँ, आप बोलो, आप चाहे टूटा बोलो, चाहे फटा बोलो, चाहे खराब बोलो, चाहे बेकार बोलो, चाहे तथ्य वाला बोलो, बिना तथ्य का बोलो, मगर आप बोलो, जुड़ना है, जोड़ना है, जोड़ना है, जोड़ना है। तीन लाइन बोलो, दो मिनट बोलो, चार मिनट बोलो, पाँच मिनट बोलो, टूटा बोलो, फटा बोलो, गलत बोलो, तब बात बनेगी, तब काम होगा, तब साधु साधु होगा, वरना साधु साधु नहीं होता। तो ये जो बुद्ध हैं, जब उन्होंने देखा कि अब संघ बन गया है तो निशाना लगाना शुरू किया। निशाना चल रहा है साथ, बुराइयाँ उन्होंने पहचान कर ली हैं कि ये हमें गुलाम बना रही हैं, तो नियम बनाने शुरू किए, एक एक करके, एक एक करके, एक साथ नहीं बनाए। कोई ऐसा नहीं है कि दिव्य नियम आ गए हों दुनिया में, दिव्य नियम कहीं से नहीं आते। व्यक्ति सीखता है, नियम बनाता है, व्यक्ति सीखता है, नियम बनाता है, व्यक्ति सीख, और जो चालाक और जो मूर्ख लोग होते हैं वो पहले नियम बनाते हैं, पहले प्लान बनाते हैं। दुनिया में जितने गधे हैं, जितने चालाक लोग हैं, जितने निकम्मे लोग हैं, जितने नकारा लोग हैं, पहले वो प्लान बनाएँगे।
पहले वो क्या करेंगे? एक समिति बनाएँगे, एक संस्था बनाएँगे, उसके चेयरमैन चुन लेंगे, अपने आप को बना लेंगे चेयरमैन, अपना भाई को जनरल सेक्रेटरी बना लेंगे, साले को कैसे बना लेंगे, फलाने को कुछ बना लेंगे, सबकी उसमें गोटी फिट कर लेंगे। और काम ज़ीरो बटा सन्नाटा, काम कुछ नहीं। बुद्ध ने काम ऐसा नहीं किया। और कोई भी अच्छा काम करता है दुनिया में, ध्यान रखना, कोई भी अच्छा काम करता है वो कभी प्लान नहीं बनाता, वो काम करता है, प्लान अपने आप बन जाता है, ये नेचर का नियम है। वही बुद्ध ने किया। तो वो देखे तो निशाना लगाया, तो बुराइयों को एक एक करके फोड़ना शुरू किया। बुराइयाँ फूटती चली गई, लोग संभलते चले गए, लोग सुखी होते चले गए, लोग सुखी होते चले गए, तो सारे लोग लग गए। उपासक हमारे जैसे भी लोग लग गए जो साधारण थे और जो बुद्ध के टीचर थे वो वो भी लग गए, तो काम जल्दी बन गया। तो काम खत्म नहीं हुआ, सारे लोग सुखी हो गए, तो काम खत्म कहाँ हुआ? तो देखभालू यानी कि उसके संरक्षण के, उसकी सिक्योरिटी के, उसकी सुरक्षा के नियम बनाए। वो नियम देखे गए, भाई ये ये नियम है, ये नियम है, इन पर चलते रहना, लंबा चलेगा। गारंटी तो किसी चीज की नहीं है, बुद्ध ने भी कोई गारंटी नहीं दी, समय परिवर्तनशील है, चक्र चलता रह जाता है, क्रांति के बाद प्रतिक्रांति के बाद क्रांति के बाद प्रतिक्रांति के बाद। मगर अगर मेंटेनेंस, अगर देखभाल बढ़ा दोगे और देखभाल लगातार करते रहोगे तो फिर वो बहुत देर तक चलेगा, बहुत देर तक चलेगा, आप सोच नहीं सकते। तो ये तो बुद्ध का काम है, डॉक्टर अंबेडकर का काम बाद में देखेंगे, पहले ये देखो कि बुद्ध के अगेंस्ट में जिन्होंने प्रतिक्रांति की वो क्या कर रहे हैं। वो जगे हुए लोग हैं, संख्या में बहुत छोटे हैं, उनको पहचान है। क्या पहचान है? ये जो समण लोग हैं इनको जीवन में कभी इकट्ठा नहीं होने देना, इसलिए वो एक ही एकू हैं, उन्होंने अपना संघ बनाया हुआ है और उनका निशाना है कि ये लोग इकट्ठे ना होने पाए, इसलिए वो हर तरह से जो निगेटिव वाला षड्यंत्र है हर तरह से लगे हुए हैं, साम दाम दंड भेद छल कपट, और वो सारे लगे हुए हैं। और वो इसकी मेंटेनेंस भी करते हैं, देखभाल भी करते हैं। कैसे देखभाल करते हैं? कहीं इकट्ठे ना हो जाए। क्या कह रहे थे? मिले मुलायम Kanshiram, और जब पता चला कि मिले मुलायम Kanshiram तो दोनों अलग कर दिए। तो देखभाल करते हैं वो, अगर वो दोनों मिल गए तो, तो मारे जाएँगे, क्योंकि राजनीतिक हिस्से में अगर दो लोग मिल जाते हैं तो तीसरा खत्म हो जाता है। ये तो राजनीति की बात है। सामाजिक बात देख लो, सामाजिक बात में कभी भी आपको नहीं इकट्ठा होने देंगे, आपको टुकड़े टुकड़े करके रखेंगे। बाबा साहब अंबेडकर ने मेहनत की, जातियाँ खत्म की, S C S T O B C बना गए, उन्होंने फिर खोल के S C S T O B C की जातियाँ बना दी, और हमारे मूर्ख लोग झंडा लेके घूम रहे हैं, मेरी फलानी जाति, मेरी फलानी जाति, मेरी फलानी जाति। वो देखभाल करते हैं, तो उनको भी देखो कि भाई वो कैसे काम करते हैं। यही नियम है जो बुद्ध के नियम है, यही नियम है। तो डॉक्टर अंबेडकर को देखो, डॉक्टर अंबेडकर को जीवन भर प्रताड़ना मिली है, गालियाँ मिली हैं, अपमान मिला है। मनुष्य ना होने का एहसास उनको जीवन में हर कदम पे दिया गया है। हर कदम पे ये बताया गया है कि डॉक्टर अंबेडकर, तब तो डॉक्टर अंबेडकर नहीं थे, अंबेडकर थे, और भी कुछ नाम जो भीमा होगा, जो नाम उनका रखा होगा, बच्चों का जो नाम होता है भीमा, कि भीमा बच्चा नहीं है, भीमा मनुष्य की औलाद नहीं है। भीमा को, भीम को ये लगातार लगातार ये एहसास कराया गया कि वो कुछ अलग तरह का कीड़ा मकोड़ा टाइप का है। स्कूल में पानी नहीं पीने दिया तो ये एहसास कराया कि वो आम बच्चों जैसा बच्चा नहीं है, वो कुछ गंदे टाइप का, अलग टाइप का बच्चा है, छू नहीं सकता। छोटा सा बच्चा क्या देखे, मगर कुछ लोगों में जो सुपर नेचुरल पावर होती हैं, क्वालिटी होती हैं, वो डॉक्टर अंबेडकर उस छोटे भीमा बच्चे में थी। तो बड़ोदरा में पिटाई कर दी, ठुकाई कर दी, सामान फेंक दिया, तो रोए धाड़ मार मार के वहाँ बाग में, कमेटी बाग के अंदर, ट्रेन लेट थी। तो क्या करता अकेला आदमी, नौजवान, बाईस तेईस तेईस साल का आदमी, पढ़ लिख के आया इंग्लैंड से, सोच के कि इंग्लैंड में सब कुछ ठीक है, यहाँ भी पढ़ा लिखा ठीक होगा, मगर यहाँ धूल उतार दी सब, पानी फेंक के मारा, फ़ाइल फेंक के मारी, पानी नहीं दिया। तो नासिक के अंदर पिटाई हुई, जब वो पानी, वो गंदा पानी पीने के लिए पिटाई हुई, तो बैलगाड़ी से उतार दिया, फेंक दिया, सामान फेंक दिया बैलगाड़ी से, डबल पैसे दिए। तो ये सारे के सारे फिर बिना दवाई के बच्चे मर गए, बिना दवाई के पत्नी मर गई, कफन के लिए पैसे नहीं, और ऊपर से जो मेहनत करके लाए वो गांधी जैसे आदमी ने छीन ली। पूरी जीवन की मेहनत जो लाए सेपरेट इलेक्ट्रॉन में, वो पूरे जीवन की छीन ली। तो ये सारी चीजें उनके साथ में मतलब सैक मतलब दसियों साल तक लगातार प्रताड़ना प्रताड़ना चलती रही, चलती रही, चलती रही। मगर वो जागृत थे, जगे हुए थे, पहचानते थे कि ये चीजें कैसे खत्म होंगी। ऐसा नहीं है डंडा उठा के चल दिए, जैसे आजकल हमारे नौजवानों को सिखाते हैं, डंडा उठाया और चल दिए, ऐसा नहीं। वो समझते थे, जागृत थे, तो पहचानते थे, एक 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 बीमारी को पहचानते थे कि ये क्या है, क्या है, क्या है। तो एकीकरण नहीं कर पाए क्योंकि साधन नहीं थे, अकेले थे, कुछ था भी नहीं उनके पास में, तो संग नहीं बना पाए। मगर निशाना बिल्कुल क्लियर था उनका कि कहाँ से ठीक करनी है। तो मौका मिल गया, कुछ एकीकरण किया भी उन्होंने, जो समाज में जो महा जो लोग थे वहां जो इकट्ठे हुए, जो उनके आसपास आए, उसका फायदा हुआ। संघ जितना बना सकते थे बनाया, मगर पूरे देश में नहीं बना पाए। जो मराठा के अंदर, जो महाराष्ट्र के अंदर बना पाए, जो महाराष्ट्र में बना पाए, वो जितना कर पाए, जितना लोगों ने साथ दिया उतना बनाया। बाद में तो बहुत बड़ा बन गया जब धम का उन्होंने झंडा ऊपर किया। तो निशाना बिल्कुल क्लियर था कि व्यवस्था बदलनी है, और व्यवस्था बदलने का मौका जैसे मिला तो पूरी व्यवस्था घुमा दी। पूरी जितनी प्रति क्रांति थी एक झटके में क्रांति में ले आए। पूरा जितना विसंविधान था एक झटके में संविधान में ले आए।
तो शांत हो गए तो खुश हो गए कि बस मेरे मन में जो था मैंने किया। फिर भगवान बुद्ध की पूरी पूरी धम गाथा, पूरा पूरा धम्मपद दिखना शुरू किया। तो देखभाल के नियम भी देखे गए हैं, खाली लगे नहीं रहे, देखभाल के नियम। बाईस प्रतिज्ञाएँ, वो सिक्योरिटी गार्ड है, वो देखभाल के नियम है कि ये बचा के रखेगी। इसलिए बम्मड़ प्रवेश नहीं कर पाता। इसलिए जब उनके कहीं कोई स्तूप बनाए जाते हैं या उनके नाम से कोई सरकार बिल्डिंग बनाती है तो उसमें बाईस प्रतिज्ञा नहीं लिखवाती, डर के मारे। वो हमारी फायरवॉल है, वो हमारी आग है। तो देखभाल के नियम भी बना गए, मगर हम उनके कुछ कच्चे बच्चे, कुछ पक्के बच्चे, कुछ सीखे, कुछ नहीं सीखे, कुछ नहीं सीख पाए, पर अब सीख लेना चाहिए। तो ये जो छह नियम हैं षड्यंत्र के, अगर आप महापुरुषों के लगातार लगातार देखोगे तो ये सबके हैं, ये सबने ये काम किया है। जागू है, पहचानू है, एकू है, निशानू है, लागू है और देखभालू है। यानी कि विजिलेंट हैं, रिकॉग्निशन करने वाले हैं, आइडेंटिफिकेशन करने वाले हैं, यूनिफिकेशन करने वाले हैं, स्नाइपर हैं, बिल्कुल निशानेबाज हैं और लगातार कॉन्टिन्यूटी में लगे रहते हैं और पूरी पूरी तरह से मेंटेनेंस करते हैं। ये बात हर व्यक्ति को समझ लेनी चाहिए। ये जो यहाँ बोलते हैं, यहाँ बताते हैं, यहाँ बोलते हैं या बताते हैं, या हमें कोई नाम वाम नहीं कमाना, हमें यहाँ कोई पद पोस्ट नहीं लेनी है, हमें कहीं चुनाव वुनाव में नहीं जाना है। ये हजार बार बता दिया, संघ के जितने लोग हैं, बहुत लोग हैं, 26 तारीख को आपको पता चलेगा कि किन लोगों ने अपना जीवन पर्यंत इसमें काम करने का प्रण किया हुआ है। 26 तारीख को आंकड़े आने शुरू हो जाएंगे, 26 तारीख से इकट्ठे हो रहे हैं, 26 तारीख से आपको एक डिटेल मिलेगी। तो यहाँ हमने जीवन देने की बात कही है, यहाँ हम कुछ लेने नहीं आए। लेने के लिए तो बाबा साहब ने हमें जितना दिया है वो बहुत है, मोर देन सफिशियंट है। मगर क्या है कि मरने से पहले हम बाबा साहब का काम जरूर करके जाएंगे, ताकि जब हम मरें तो आंख में आंख मिला के बच्चों से कहें बाबा साहब का मिशन अधूरा था, मगर हमने पूरी जान लगाई है इसे पूरा करने के लिए, और हमने ईमानदारी से किया है। हमने लोगों को देखा है, लोगों को समझा है, लोगों को परखा है, हमने एक कोशिश ईमानदारी से की है, और एक कोशिश अगर ईमानदारी से की जाएगी तो दुनिया की कोई ताकत और कायनात नहीं है उस कोशिश को रोक सके। इसलिए यहाँ जो लोग आ रहे हैं और जो जा रहे हैं, उनमें दो तरह के लोग हैं। पिछले 5 मई से लेकर और यहाँ तक कुछ लोग गए हैं, तो उनसे हम मिलते रहते हैं, जुलते रहते हैं। हमारा क्या झगड़ा है, हम कोई पॉलिटिकल पार्टी तो है नहीं, हम कोई यहाँ चिटफंड की कंपनी तो खोल नहीं रहे, यहाँ कोई पैसा तो बट नहीं रहा, हमारे तो सारे समन हैं, सारे भाई हैं जो चले गए। क्योंकि हम बाबा साहब की थ्योरी को समझते हैं, बुद्ध की मानसिक स्थिति को समझते हैं, तो हमें पता है कि वो लोग क्यों गए, क्योंकि वो यहाँ से कुछ लेने आए होंगे तो उनको मिला नहीं, कुछ वो देने आए होंगे तो संघ ने लिया, लिया नहीं। और एक चीज बड़ी कॉमन है, जिस भी व्यक्ति को यहाँ काम करने के लिए कहा कि काम करना, काम की जिम्मेदारी दी, वो व्यक्ति अगर छोड़ के चला गया तो हमें पता चल जाता है कि ये समण संगी नहीं है, ये कोई संघ का घातक रहा है, इसकी अभी इच्छाएँ पूरी नहीं हुई है, ये अभी नादान है, ये अभी मूड है, ये बाल है, ये डॉक्टर अंबेडकर को समझा नहीं है, वैसे ही जय भीम जय भीम करके घूमता रहता है, ये बुद्ध को अभी जाना नहीं, ये वैसे ही कहता रहता है कि प्रबुद्ध प्रबुद्ध भारत प्रबुद्ध भारत। और जिस व्यक्ति को यहाँ हमने काम दिया भी नहीं, यानी संघ ने काम दिया भी नहीं और उसने खुद पकड़ लिया और लग गया काम में, जैसे यहाँ पे आप देखो जो कमांडेंट हैं रण सिंह, रण सिंह जी ने पिछले एक हफ्ता नहीं लगा होगा तीस आदमी यहाँ जोड़ दिए। एक हफ्ते में, एक दिन में तीन चार आदमी लगातार जोड़ रहे हैं। जितने लोगों से नौकरी तो कर ही रहे हैं, संपर्क कर रहे हैं लगातार लगातार। क्या है उनका, यहाँ कोई ना मेडल मिलना है, ना उनकी कहीं तो नौकरी में तरक्की होनी है, नौकरी उन्हें खुद करनी है, ना संघ उनको रोटी खाने के लिए पैसे दे रहा है, ना यहाँ उनका फोटो छप रहा है, ना यहाँ उनका बिल्ला लग रहा है, ना कहीं जाके दुनिया में ये कह रहे हैं कि जी रण सिंह जी ने ये काम कर दिया। ऐसे बहुत सारे रण सिंह हैं लगातार लगातार, वो सब छब्बीस को आपको पता चलता रहेगा। मगर वो जो काम कर रहे हैं उस काम से यकीन होता है कि बाबा साहब का जो मिशन अधूरा है उसको रण सिंह जैसे लोग और जो लोग काम कर रहे हैं वो पूरा करेंगे। और जो छोड़ के चले जाते हैं काम देखते ही, जो उनको सिर्फ मंच माला माइक चाहिए या कुछ लेने ऐसा आते हैं, उनसे भी कोई गिला नहीं है, देर सवेर वो भी आ जाएंगे। क्योंकि हम तो ये कहते हैं कि समर संगी सारे ही हैं, जो किसी काम का नहीं है वो कम से कम संख्या तो बढ़ाएगा ही, कुछ नहीं करेगा तो ये तो रहेगा, क्योंकि संख्या बल में, जन बल में जो जनशक्ति होती है उसमें हेड गिने जाते हैं, उसमें बहुमत गिना जाता है। कुछ साथी हमारे ऐसे में कोई बात नहीं, मगर अधिकतर साथियों को तेजी से काम करना चाहिए, बहुत तेजी से करना चाहिए। कंसेप्ट अगर अच्छा लगता है तो इसको अपने तक मत रखो, इसको पहुंचाओ, दूर दूर तक पहुंचाओ, दूर दूर तक पहुंचाओ, क्योंकि कुछ लोग मिलके काम करेंगे जीवन भर, वो संतुष्ट होकर मर तो जाएंगे, मगर ना उद्देश्य आपका पूरा होगा और ना ही उद्देश्य हमारा पूरा होगा। हम दोनों का, हम सबका, हम सारे श्रमणों का एक ही उद्देश्य है, हमको सुखी रहना है, हमारे बच्चों को अच्छे मौके मिलने चाहिए, अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, और वो तब मिलेंगे जब संविधान के तहत में आप इकट्ठे हो जाओगे, तब संविधान आपको आपका अधिकार देगा। ये संविधान की शर्त है, इस शर्त को मानना पड़ेगा। इसलिए हर संगठन को, उनतीस लाख संगठन और चार लाख संगठन रोज रोज बताते हैं जो अलग अलग काम कर रहे हैं, हर संगठन को कहना पड़ेगा भाई इकट्ठे हो जाओ। संविधान तो तभी गिनेगा जब इकट्ठे हो जाओ। संविधान नहीं देखता है कि उनतीस लाख संगठन है, संविधान तो ये देखता है कि we the people कितने हैं। अगर संगठनों की गिनती से कहीं संविधान मानता होता, अगर संविधानों की संगठनों की गिनती से कहीं अधिकार मिलते होते, तो आप यकीन मानना सारी दुनिया के अधिकार हमें मिल जाते। उनतीस लाख संगठन है हमारे, हमारे जैसे बेवकूफ समाज के उनतीस लाख संगठन है। अगर संगठनों की गिनती के ऊपर कहीं कुछ मिलता होता तो सबसे ज्यादा हमें मिलता। पूरी दुनिया में इतने संगठन नहीं होंगे जितने हमारे हैं, पूरी दुनिया में नहीं होंगे इतने संगठन जितने हमारे हैं।
और इस पर जब रिसर्च की जाएगी कि संगठनों पर तो लोग कहेंगे बड़े मूर्ख लोग थे और बाबा साहब के अनुयायी थे। तो भाई बाबा साहब के अनुयायी हैं तो बाबा साहब ने कब कहा कि संगठन संगठन खेलना है, तेरा संगठन बड़ा, मेरा संगठन छोटा, ऐसा खेलना है। किसने कहा कि संगठन संगठन बना के कहीं आज़ादी मिलती है? किसने कहा कि संगठन संगठन बना के कोई अधिकार रुकता है? अगर ऐसा होता तो अब तक सारे काम हो गए होते तो ऐसा नहीं होता। इसलिए संघ शक्ति है, संघ का मतलब है कि सबको साथ आना है और इसके नियम बड़े अच्छे हैं बार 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 बताए जाते हैं, दो चार नियम फिर बता देता हूँ, वीडियो और भी हैं। लोग इकट्ठे करने के लिए कभी भी पैसे नहीं लिए जाते, इसलिए समर संघ पब्लिक से कोई पैसा नहीं लेता। तो लोग कहते हैं जी खर्चा कैसे होता है, जूम की मीटिंग का खर्चा है, सात हज़ार रुपये महीने का खर्चा है और छोटा मोटा बैनर बिल्ले का खर्चा है, कैसे करते हो? जो इसके एक्टिव मेंबर हैं, कोई सौ, दो सौ, पाँच रुपये खर्चा आता है तो वो सौ, दो सौ, दस, बीस रुपये मिलके वो अपने आप कर लेते हैं, वो किसी से नहीं कहते, वो किसी बाहर वाले को नहीं कहते, वो अपने आप कर लेते हैं। और वो भी ऐच्छिक है, वो भी कंपलसरी नहीं है, जिसको देना है दे दे, जिसको नहीं देना है ना दे, पैसे का यहाँ ज़िक्र नहीं होता। मगर इसलिए बताना पड़ता है क्योंकि प्रश्न आया था कि भाई अगर पैसे नहीं लेते तो चलता कैसे, तो क्लियर होना चाहिए क्योंकि बिना पैसे के तो जूम चलेगा नहीं, और अगर कोई व्यक्ति एक पैसा देगा तो फिर संघ कैसा रहा, तो इसका खर्चा संघ के एक्टिव मेंबर उठा लेते हैं। और इससे बड़े बड़े खर्चे भी उठाने को तैयार हैं, कितने बड़े खर्चे उठाने को तैयार हैं, क्योंकि यहाँ बैंक अकाउंट तो कोई है नहीं, बस यहाँ जब भी खर्चा आता है तो कहते हैं खर्चा आ गया, जिसने जो देना देके और हाथ के हाथ खर्चा दे देते हैं, काम खत्म हो गया, लेना देना सब बराबर हो गया, कोई इकट्ठा नहीं करते। तो यहाँ कभी ज़िंदगी में नेता नहीं बनेगा, क्योंकि यहाँ ना पद है ना पोस्ट है। तो यहाँ कहीं कोई किसी भी हालत में ना मंच ना माला ना बीच की कुर्सी ना साइड की कुर्सी ना ऐसा बैठते हैं यहाँ पे कि सामने कोई और लोग बैठे हैं, इधर कोई और लोग बैठे, सब घेरा बना के गोल जैसे घर में पंचायत में बैठते हैं वैसे बैठते हैं। तो यहाँ डिसीज़न कैसे लेते हैं? डिसीज़न लेने के लिए यहाँ कोई भी जो संबंधित काम करने के लिए, निर्णय ले लेने के लिए कोई भी निर्णय अगर है तो उसके लिए सब बैठते हैं और वो समस्या रखी जाती है, उस पर सब बहुमत से फैसला करते हैं, जो निर्णय होता है उसको सारे के सारे मानते हैं। तो इसमें सबकी इज़्ज़त बराबर होती है। यहाँ सब एक दूसरे को सर कह के बोलते हैं और महिला हैं जितनी भी हैं उनको सब बहन जी कह के बोलते हैं, तो सबकी बराबर इज़्ज़त है। तो ज़मीन पे बैठेंगे तो सारे बैठेंगे और अगर कहीं कुर्सियाँ होंगी तो सारे कुर्सी बैठेंगे, तो कोई किसी से ऊँचा नीचा नहीं बैठता। किसी कमर वमर में दर्द है तो भले ही उसके लिए कुर्सी आ जाए, स्टूल आ जाए, वो अलग बात है, मगर नी, नी, नीचे बैठते हैं। तो जब सभा होती है तो सब अपना खाना लेके आते हैं और ज़्यादा लेके आते हैं ताकि कोई इधर उधर से आ जाए तो वो वो भी खा ले, और सारा खाना इकट्ठा करके खाते हैं, तो इकट्ठा करके खाते हैं सारा खाना। तो आते जाते हैं तो अपने किराए से आते जाते हैं, तो पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सिर्फ़ इकट्ठा होने, जैसे पुराने समय में इकट्ठा होते थे वैसे इकट्ठा होते जा रहे हैं। तो यहाँ लगातार लगातार बहुत ज़्यादा मीटिंग होती है। लोग कहते हैं कि क्या यहाँ जो हेलो हाई करते हो वही मीटिंग होती है या जो जूम पर मीटिंग, ऐसा नहीं है। अभी तो कोविड आ गया, कोविड से पहले बड़ी सारी मीटिंग है, अब ज़मीन पर मीटिंग होने लगी है, गाँव तक मीटिंग पहुँच गई है और जैसे ये कोविड खुलेगा वैसे बहुत तेज़ी से मीटिंग है। तो पूछते हैं लोग मीटिंग लगवाता कौन है, लगाता कौन है?
कोई नहीं लगवाता, कोई नहीं लगाता। जिसको समझ में आ जाता है वो खुद ही मीटिंग लगाना शुरू कर देता है। खुद ही खुद, आपे आप अतदीपो भव। यहाँ कोई किसी को डायरेक्शन नहीं देता, यहाँ कोई किसी नहीं कहता कि भाई तुमको तीन मीटिंग लगवानी है, फलाना है। तो उन मीटिंग को संबोधित करने कौन आता है? जो पास का बंदा होता है, जो कंसेप्ट समझ गया, वही वही चला जाता है, वरना बंदा खुद बता बता देता है। तो यहाँ सब तैयार होना है, या बहुत सारे लोग हैं जो कंसेप्ट समझ गए, वो लगातार लगातार बताते हैं। तो यहाँ कोई किसी का मास्टर नहीं है, यहाँ सारे के सारे ही साथी हैं, तो यहाँ सारे के सारे मास्टर हैं, तो सब यहाँ बराबर हैं, तो सबका राइट है, तो सबका अधिकार है। तो लोग कहते हैं भाई इकट्ठा होके करोगे क्या? भाई इकट्ठा होके करेंगे क्या? संविधान कहता है कि इकट्ठे होके आओगे तो आपके जो अधिकार है वो सारे मैं बचा दूँगा, और जो अधिकार चलेंगे वो भी दे दूँगा, और कोई अधिकार गलती से अगर चला गया तो वो भी आ जाएगा। तो लोग कहते हैं बिना एमपी एमएलए कैसे करोगे? अरे भैया बिना एमपी एमएलए के होता है ये काम। एमपी एमएलए तो अधिकारों को लेके चले गए सब, जितने एमपी एमएलए हमारे बैठे थे सत्तर साल में, वो अधिकार को नहीं रोक पाए। इसको समझ लो भाई, इसको क्लियर अपने दिमाग में डाल लो। एमपी एमएलए मिनिस्टर आपके अधिकारों को बेचने वाले, खत्म करने वाले हैं। उन्हीं उन्हीं से तो गए सारे अधिकार। वो पार्लियामेंट में और वो विधानसभा में बैठे रहे और अधिकार चले गए, तो क्या कर रहे थे वो? सारे एमपी एमएलए थे वहाँ जितने हमारे रिजर्वेशन के हैं। तो जब दो अप्रैल को अधिकार गया तो एमपी एमएलए तो कोई बोला नहीं, उन्होंने तो अधिकार जब चला गया तो उनकी तो सहमति थी। तो फिर लोग सड़क पे आए तो संघ बन गया, तो अधिकार वापस आ गया। वैसे ही किसानों के अधिकार चले गए तो किसान सब आ गए, संघ बना लिया तो उनके वापस आ गए। वैसे ही जब अंग्रेजों को भगाने की बात आई तो सारे सारे भारत के लोग इकट्ठे हो गए, सड़कों पे आ गए, अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेज भारत छोड़ के चले गए, क्योंकि संघ बन गया। तो दुनिया में जितनी भी जो साधारण क्रांति हुई है, जो लोगों ने क्रांति की है, जो मास की क्रांति हुई है, जो मूवमेंट की क्रांति हुई है, जिनमें हथियार नहीं उठे हैं, जिनमें खून खराबा नहीं हुआ है, आप किसी भी क्रांति को देख लेना, सारे लोग सड़क पर आए हैं, क्रांति हो गई। वही नियम है, सारे लोग इकट्ठे हो जाओ तो सड़क पे आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर सारे लोग आगे इकट्ठे हो गए तो सड़क पर आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। संविधान खुद आपके घर आके पूछ लेगा, बताओ क्या करना है, बताओ कैसे करना है, बताओ जो आपको चाहिए वो ले लो। तो ये सारी चीजें पॉसिबल हैं, ये सारी चीजें पॉसिबल हो जाती हैं। इसलिए जो संघ है, ये संघ अपने आप में बहुत पुराना, इसके जो फाउंडर हैं वो हमारे दादा दादी, बुद्ध से भी पहले के दादा दादी, परदादा परदादी हैं, बार बार बताया जाता है, फिर बता रहे हैं। इसलिए आप लगातार लगातार मेहनत करो, जागते रहो, पहचानते रहो, संघ में इकट्ठे होते रहो, निशाने को अपने चेक करते रहो कि आपका जो काम है वो निशाने पर लगे, मिसाइल की तरह ना हो जाए कि पूरी मिसाइल बनाई, सब कुछ बनाया और निशाने की जगह समुद्र में चली गई, कोई फायदा नहीं उसका। जैसे कि हमारे कई सारे लोग हैं जो पूरे दिन रात दिन रात काम करते हैं और कहते हैं जी कुछ हो नहीं रहा। अरे भाई हो कहाँ से, निशाने गलत है। पूरी जिंदगी आप मेहनत करते रहो और सौ लोगों को नहीं जगा पाए तो निशाने पर लगे कहाँ आपके विचार, बात कहाँ बनी? इसलिए जुड़ते जाओ, निशाने को अपनी धार पहचानते जाओ और फिर एक साथ मिलके ज़ोर लगाओ। और जब ज़ोर लगा के जीत जाओ, जीतना पक्का है, तो फिर इसकी देखभाल भी करो। अगर देखभाल नहीं करोगे तो फिर पछताओगे, फिर ये सब ड्रामा होगा दोबारा, सौ पाँच साल बाद, हज़ार साल बाद फिर ये ड्रामा होगा, क्योंकि क्रांति के बाद प्रतिक्रांति के बाद क्रांति के बाद प्रतिक्रांति के बाद ये नेचुरल प्रोसेस से चलता रहता है। जो ज़्यादा देखभाल करते हैं उनकी प्रतिक्रांति नहीं होती और जो कम देखभाल करते हैं उनकी प्रतिक्रांति बहुत जल्दी हो जाती है। इसलिए जिद्द है जुड़ने की, जुड़ेंगे जीतेंगे। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं और पूरी दुनिया में जो लोग जुड़े हैं वही जीते हैं। इस सिद्धांत को हमेशा याद रखना, हम जीत रहे हैं क्योंकि हम जुड़ रहे हैं और हम जितनी तेज़ी से जुड़ते जाएँगे उतनी तेज़ी से जीतते जाएँगे। धन्यवाद।
Thank you sir, बहुत बहुत साधुवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saranam gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु।